आधने प्रधानमंत्री जी ने निरंतर अपने मार्क दर्सन से आगे वढ़ाया है आज भारत पुरी दुनिया के लिए एक रोल मोडल बना है और पुरी दुनिया के अंदर भारत के इस अभियान को और आधने प्रधानमंत्री जी इसके अभियान को हर मंच पर सरहना मिली है आदेने प्रधानमंत्री जी के जिन्होंने निरंतर इस देश को प्रधानमंत्री की रूप में एक अईभावक की रूप में अपना योग्य मार्ग दर्सन समय समय पर दिया है और इस महामारी के खिलाब चौथी बार देश को संबोधित देश की जनता से सीधे संबाद संबोधन के मादें से आदेने प्रधानमंत्री जी ने और हम सब आभारी है कि आज करोना संकड से उभरने के लिए देश के गरीब के लिए किसान के लिए मजदूर के लिए सोक्सुमलगु मध्यम उद्यम के लिए और प्रवासी स्रमिकों के लिए फेरी नीती से आच्छा पारदित होने वाले ठेला, खोमचा, रेड़ी, पटरी ब्योसाई या अन्या रोज कमाने वाले उन सभी लोगों केले एक बहुत बड़े आर्थिक पैकेज की घोशना की है। उनके प्रति आभार वेक्त करता हूँ, मुझे विश्वास है कि इस बड़े आर्थिक पैकेज की माध्यम से न केवल उत्तर प्रदेश का MSME सेक्टर जिसे हमने आधने प्रधान मंत्री जी के मार्क दर्शन में वन डिस्टिक वन प्रोड़क्ट के माध्यम से एक नई प्रदान करने का प्रियास किया, करोना संकट के कारण उनके सामने कुछ विसम इस्तितियां आई थी, ये आर्थिक पैकेज, उन्हें एक बार फिर से आगे बढ़ने के लिए एक नया संबल होगा, इसमें कारेरत हमारे लगभग 45 लाग से अधिक, जिसमें कामगार हैं, सर्मिक हैं, जो सिल्पकार हैं, उन्ह सब को भी एक नई जान मिलेगी, साथ साथ उत्तर प्रदेश में 20 लाग के आसपास प्रवासी सर्मिक आने वाले हैं, 10 लाग अब तक आ चुके हैं, और आगामी दस दिन के दोरान मेरा उन्मान है कि दस लाग के आसपास और आएंगे यानि बीस लाग से अधिक जो प्रवासी, कामकार और सर्मिक आएंगे इन सब को के कल्यान के लिए भी एक नई तिसा हमें प्राप्त होगी प्रदेश में पहले से ही बहुत बड़ी मात्रा में ठेला है, खोमचा है, रेड़ी है, पटरी बेवसाई हैं और अन्य फेरी नीती से आच्छादित होने वाले बहुत बड़ी मात्रा में वे लोग हैं जो देली अपना कमाते हैं, खाते हैं ऐसे लगभग 15 लाग की संख्या में हमारे इस प्रकार के परिवार और उस प्रकार के कारे करने वाले लोग यहां पर पहले से मौजूद हैं जिने हम लोगों ने पहले ही करोना संकट आने के ततकाल बाद भरण पोशन की विवस्ता की थी उन सब को भी एक नया संबल इससे प्राप्त होगा मैं अधने प्रधान मंत्री जी को देश की ग्रामिन अर्थ बिवस्ता को देश के सूक्सम लगू मद्यम उद्यम को देश के आर्थिक स्वाबलंबन के आधार इस सेक्टर को एक नई जान फूकने के लिए जो इस बहुत बड़े आर्थिक पैकेज की घोशना की है इसके लिए मैं अधने प्रधान मंत्री जी का एक बार फिर से अविनंदन करता हूँ उत्तर प्रदेश की जनता की और से उनकी प्रति आभार वेक्त करता हूँ और मुझे विश्वास है क्योंके मार्क दर्सन में हम करोना पर विजय प्राप्त करेंगे और प्रतेक नाकरी को न केवल करोना से सुरक्सित करेंगे अपितो आर्थिक स्वावलंबन की और अग्रसर करने में भी इस प्रकार का आर्थिक पैगेज हम सब के लिए एक बहुत बड़ा संबल का कारे करेगा मैं फिर से आधने प्रधानमंत्री जी का हिरदे से अविनंदन करता हूं आभार विक्त करता हूं धन्यवाद